आज हम बना रहे हैं गर्मा गर्म कुरकुरे करंची समोसा और यह समोसा बिल्कुल मार्केट की तरह बना था लगनी रहा था कि मैं घर में बनाई हूं बिल्कुल बजार की जैसा ही बना था हेलो एबरीवन वेल्केम टू माई चैनल कैसे हो आप सभी लोग सभी लोग अच्छे होंगे सवस्तों कि मैं भी बल्कुल बढ़िया हूं तो समोसा बनाने के लिए हम मैदा को निकाल लिए हैं हम करीब हाफ केजी मैदा निकाले हैं और उसमें हम चुटकी भर अजवाइन डा कर दो दो बढ़ चम्मच इसमें घी ढाले हैं और हम तेल से भी हम अपने मैदी को का खसता को बना सकते हैं लेकिन हम धी डाल करके बना रहे हैं कि घी से खास्ता ज्यादहाँ अच्छाव कश्चा यह उत आता हैं तो हम दो बढ़े चमच घी डाल करके इसे हम अच्छे सी मि बहुत देर तक 10 मिनट तक मिलाना है तो देखिए इसका किस तरह से मूठी बन जा रहा है तो जब यह मैदा बहुत अच्छे से मिल जाए तो इसको मैदा को हम गुथ लेंगे तो हम एक साथ पानी नहीं डालेंगे बिल्कुल थोड़ा-थोड़ा करके पानी इसमें डालते जा करता है इसको हमारे जो हे जब रहे एक जगा तो इधर हम एड़क यह एक जगा है तो यहान रहा हम ढूना ऑर्टी खं़ग र एंग में जगा तो सभी चिलक को हम tau का तो पहले ही आलू को कुछ बाल करके रख दें ठंडे आलु से क्या है थोड़ा अच्छा राता है और गरम गरम आलु से बनाएंगे तो बिल्कुल मतलब हाड नहीं रहेगा आलु तो यह देखिए सभी को हम इस तरह से फोर लेंगे इसको बिल्कुल ज्यादा महीं नहीं करेंगे बिल्कुल इसी प्याज निकाल लिये हैं और ब्याज़ को अच्छे से यह काटींगे इससको कटींगे स्लाइस काट है तो इस तरह को प्याज सेश्चित स्वासा काता है तो अध्रक को अपना fry करते हैं तो हम तेल डाले है हैं सरसू तेल में बना रहे हैं और इसमें देखी हम धनिया डाले है सब है प्याज डालते हैं, अब नहीं प्याज में बहुने में यह थोड़ी और सीधार यह सरी कर लिये हैं, अब अलु नहीं नहीं स्वाफ्ट कर लिया हैं तो थोलह पांदा नमट बगए जीरवगी मधशेर में Magazra, जीरह छुषपी सब्सक्तुदस ili गरम मसाला दाले झायान चम्मच और मिर्च दाले हैं भरिषे नमग गरसीमिक्सicle, जीरं ऑसिटटार नमख दाल है अच्छी से जाला दरेफें ठतनITE जाला है अपत्ता डाल करके इसे हम लास्ट में मुतलब भूंज लेंगे तो यह हमारा आलू बन के तयार है बिल्कुल देखें कितना हाड हो गया है तो यह समोसे के लिए लिए निकाल लेते हैं तो हम रोटी की तरह बिल्कुल रोटी सेफ में बेल लेंगे तो इसको देखें साइज में ही बेल रहे हैं तो इसको मोटा रखना है इसको मोटा रखना है साइज तो इसे हम समोसे का सेप देते हैं इस तरह से फोल्ड करके उसमें थोरा सा पानी लगा करके इसे समोसे का सेप दे रहे हैं और इसे इसको अच्छे से मिला लेंगे फीलिंग को ताकि फटे ने इसको अच्छे से मिलाना इस तरह से पोकेट बना लेना है अब उसमें हम करेंगे इस तरह से पोकेट बना के इसके मुह को बंद कर देंगे अच्छी चिपक जाएगा तो यह देखिए हमारा समुसा का साइज बिल्कुर समुसा बनके तयार है फील हो गयागे हैs हम दूसरा भी बिना लेंगे एक और में आपको दिखा देती हूं किस तरह से से तो इसे बना करके फिर इसमें आलू भरके इसको इस तरह से मुह को बंद कर देंगे अच्छे से बंद करेंगे ताकि तेल में डाले तो फटे नहीं तो इसी तरह से हम अपना सारा समोसा देखिए हम अपना फिल कर लिए हैं और इसे हम बहुत बहुत गरम तेल में डालेंगे कि मث washes in उसने टेल तो थोड़ा सा गरम हों Sydney में ढालेंगे जयाता गरम में ढालेंगे तो क्या है समोसे पर बबल्प की पूरइंगे तो हम यह बहुत तो इसको हम पल्लट दिये हैं थोड़ी दिर रखेंगे इसको बिलकुल तेजाज में नहीं बनाना है मीडियम फ्लें पर बनाना है देखिए हमारा फर्स्ट राउंड हो गया है तो हम सेकेंड राउंड के लिए हमें पने समौसे डाल रहे हैं समोंज में गचनल है निकल गया'S वर स्ट राउंड में गरड़ो को च्राइब करें निइकला है तो यह दिखें में समोंज अबन के तैयार है अरी मेरा वीड्यूय अच्छा लगओ नदेश केडिकार लैख करें चनल कास्शाओ